एक generalist की friend उसे अपने एक बड़े businessman के साथ affair के बारे में बताती है उसके एक विग बात ही उसका murder हो गया था अब इसके बारे में investigation करने के लिए वो generalist उस businessman के लिए काम करने लगती है slowly slowly बहुत सारे राज बाहर निकलती है Hello friends, आज मैं आपको Perfect Stranger 2007 की एक बहुत ही अच्छी mystery Hollywood movie explain करने वाला हूँ इसकी ending भी twisted है जो आप figure out नहीं कर पाओगे तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो अच्छे लगता है तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजे अब बिना किसी दरी के expansion start करते है movie start होती है और हम हमारी main character Rovina को देख सकते है Rovina एक generalist है और आज एक senator की interview लेने के लिए वो आई हुई थी उसे बात करने के बाद उसे गहती है कि तुम एक gay हो फिर भी gay rights के against हो ये devil standards है senator की secrets के बारे में किसी को भी पता नहीं था इसे दबाने के लिए वो कितने भी पैसे खर्च करने के लिए ready था पर Rovina इस बात के लिए नहीं मानती वो अब senator को expose करने वाली थी तो इसके लिए बहुत ही खुश थी अबने गलिक miles के साथ इसे celebrate करती है पर अगले दिन उसके बास ने उसे office में बुला है कहा तुम्हारा source अब पलट चुका है senator ने उसके source को ये बहुत सारे पैसे दे दिये और इस वज़े से अब इस story वो run नहीं कर सकते है क्योंकि उनके पास एक reliable source नहीं है ये एक बड़ी advertising agency का owner था grace ने कहा कि एक function में मैंने उसे देखा हुआ था तो मैंने directly उसे online contact किया हम दोनों की बादचीत होने लगे और हम flirt भी करते थे एक दिन में directly नुई यॉक आके उसके सामने आके उसके बात क्या था हम दोनों intimate हो गए इसी तरीके से हमारा अफेचरा पर एक दिन अचानक से उसने call करना ही बंद कर दिया grace चाहत ही थी कि रोविना हैरिसन हिल को बदनाम करे grace और रोविना ये बचपन से एक दुसरे की neighbors थे पर हम रोविना के expression से देख सकते हैं इक grace से मिलकर हो इतनी खुश नहीं थी घर आने के बाद रोविना ने हैरिसन पर ज़रा research किया पर इसमें उस जादा interested नहीं थी एक दिन रोविना को grace की मदर का call आया वो कहती है कि grace घर पर ही नहीं आई उसके लिए बहुत ही वरीड थी रोविना ग्रेस की मदर को कहती है कि grace को कुछ भी नहीं हुआ एक फीक पहली तो मैंने उसे बात की थी hospital से call आया था grace की dead body को recognize करने के लिए रोविना को बुलाय जाता है रोविना फिर hospital पर गई वहाँ पर dead body के आग वेगरा सब को swollen थे grace की body पर tattoo से रोविना उसे पहचान लेती है इस बात से वो बहुत जादा disturb होगी रोविना ग्रेस की मदर को promise करती है कि जिसने भी यह किया होगा मैं उसे ढूण निकालूंगी grace का एक boyfriend भी था जिसके साथ आजकल उसके जगड़े चल रहे थे पर उसने नहीं किया था नेक्सिन में रोविना ने माइल से बात की माइल्स साइबर सिक्रेटी में है रोविना, Harrison और ग्रेस की बीचन जो भी चैटिंग हुई थी इसके बारे में जानना चाहती थी उसे लगता है कि शायद Harrison Hill ने यह सब करवाया हो सकता है माइल्स भी grace को जानता था तो रोविना ने उसे पूचा क्या तुम उसके contact में थे Miles ने कहा कि जब मुझे पता चला कि तुम्हारे boyfriend के साथ Grace intimate हुई है उसके बाद मैंने उसे कोई भी संबन नहीं रखे यही reason था रोविना Grace से upset थी Miles सारी चीज़े पता करता है Grace से जो chat करता था उसका username Addix है के लिए Miles उसे help करता है रोविना का एक boyfriend भी है जो Miles को अच्छा नहीं लगता क्योंकि Miles उसे like करता है इसके बाद हमें Harrison Hill दिखा जाता है यह इस टाइव का character है कि अगर उसके साथ किसी ने धोका किया तो उसे बहुत जादा गुसा आता है पर वो खुद धोके वाज है अपने wife पर cheat करता है अपने mentor से client चुरा लेता है रोविना जब उसके लिए काम करने लगे तो उसे notice करता है Miles को Grace की autopsy report से पदा चला कि Grace को poison देकर मारा गया था पर यह poison उसकी आखों में डाला था जब उसका murder हुआ तब वो pregnant भी थी यह सारी बाते वो रोविना को बता देता है रोविना को यह सब disturbing लगा पर फिर भी अपने job पर वो focus कर दिया अपने colleague से उसने Harrison के बारे में पूछा उसके office के बारे में पूछा colleague ने गा कि Harrison के बहुत सारे affair हुआ करते थे वो उसके साथ है वो सिर्फ wait कर रहे है Harrison को affair करते हुए पकड़ने का इसके बार divorce लेकर उसके बहुत सारे पैसे लेकर वो चली जाएगी घर पर Miles रोविना के लिए चाट के लिए setup करवा देता है अब वो Harrison की ex-employee के नाम से Harrison से चाट करेगी यह सब confirm करने के लिए कि Harrison ही addicts है यहाँ पर वो discuss कर रहे थे कि Harrison की wife ने murder किया हो सकता है क्योंकि उसके पास ही पैसो का motive है रात में Harrison से चाट करते वग रोविना जरा कतरा रही थी पर Miles उसके PC का control लेकर directly Harrison से contact कर देता है जब तक Harrison और रोविना ने बात की तब तक Miles ने Harrison के सारे HRS निकाल लिये थे Miles ने रोविना की permission लिये हुए यह सब क्या था तो इस वज़े से रोविना उस पर बहुत जादा गुसा हो गई उसे यह सब फिर से करने के लिए मना करती है रोविना की फिर Harrison से regularly बात करना स्टार्ट हो गया था यह दोनों एक दुसरे से flood करते थे रोविना ने उसे का कि मैं पहले तुमारे office में काम करती थी हैरिसन फिर directly उसे उसकी photo मांग लेता है रोविना ने जल्दी से Miles को call लगा और कहती है कमपनी की database से विरुनी का नाम की लड़की का एक photo निकालो हैरिसन चैट को बन कर दे इससे पहले Miles ने फोटो उसे भेज़ दि यह photo रोविना की PC पर ही थी तबी सामने से हैरिसन आ गया यह वो PC बन करने का बहुत try करती है और finally उसे बन करती है हरिसन रोविना से भी flood कर रहा था उसने कहा कि मैं पास के बार में हूँ अगर तुम चाहो तो मेरे साथ आ सकती हो रोविना ने कहा कि अगर मुझे लगा तो last month में में आ जाऊंगी आज रात रोविना और Miles की Grace के case के investigator के साथ meeting थी वहाँ से उन्हें पता चलता है कि जिस poison की वज़े से Grace की date हुए यह poison बहुत ही common है कोई भी से access कर सकता है इसका नाम में Bella Donna इसके बाद बार में मिलने के लिए रोविना हरिसन के पास आई हरिसन उसके लिए एक special drink order करता है कहता है पूरे डाउन में सिर्फ यही पर ही मिलता है आज हरिसन ने अपने एक employee को मार कर office से बाहर निकाल दिया था क्योंकि उसने धोका दिया है इसके बारे में रोविना उसे पुछती है तो हरिसन कहता है मुझे धोका देने वाले लोग अच्छे नहीं लगते तो रोविना ने कहा हम दोनों यहां कर कह रहे है तुमारी wife है पर फिर भी तुम मेरे साथ हो यह बात हरिसन को अच्छे नहीं लगी वो कहता है कि मैं तुमारी ले गाड़ी book कर देता हूँ वो तुमें घर पर छोड़ देगी घर पर आने के बाद रोविना फिर से हरिसन के साथ चैट करने लग गई यह आज राट डर्टी चैट कर रहे थे पर हम देख सकते हैं कि माइल्स बहुत ही ड्रंक था और हो हैरिसन का ढोंग लेकर उसके आकाउंट से रोविना से बात कर रहा था अगली दिन सुबह रोविना से मिलने के लिए उसका बॉइफ्रेंट आया यह वही बॉइफ्रेंट है जो ग्रेस के साथ भी इंटिमेट हुआ था माइल्स रोविना को कॉल करता है तब उसने बाइगराउंड में उसके बॉइफ्रेंट का आवाज सुना माइल्स इस पर गुसा हो गया कहता है तुम अभी भी उसको डेट क्यों कर रही हो उसने तुम पर चीट किया था रोविना इस बात को माणने नहीं वाली थी तो माइल्स ने कहा कि तुम्हारा बॉइफ्रेंट आज रात पुलीस टेशन जाकर एक डियने टेस लेने वाला है पुलीस को लगता है कि ग्रेस का वेबी उसका ही था इस बार रोविना गुस्सा होगी उसने अपने बॉइफ्रेंट को कंफरंट किया बॉइफ्रेंट भी गिल्टी मैसुस करता है कहता है कि शायद वेबी मेरा हो सकता था रोविना ने फिर गुस्से में उससे ब्रेक अप कर लिया वो ज़रा अफसेट होकर काम पर जा रही थी पर नीचे Harrison उसका वेट कर रहा था वो कहा था कि मैं तुम्हें लिफ्ट देना चाहता हूँ कल रहा जो भी हुआ इसको Harrison ने इतना ज़ाद सीरिसली लिया नहीं Nixon में Miles और Rowena डिस्कस कर रहे थे Miles ने Harrison की wife के बारे में भी ज़रा information निकलवाई उसे पता चला कि उन्होंने pharmaceutical company में invest किया था अगर इनको Harrison की email का access मिल गया तो बहुत सारी चीज़े प्रूव कर सकते है Miles राइकली से hack नहीं कर सकता था तो उसने Rowena को एक USB दिया कहता है कि इसे जाकर Harrison की PC पर लगा तो इसे इने email का access मिल जाएगा Rowena भी रात में जाकर Harrison की PC पर USB लगा देती है पर PC में बहुत ही अच्छा software था जो इस तरही की attack को रोकता है अचानक से Harrison ने Rowena को अपने office में पकड़ लिया वो बुशता है कि तुम किस के लिए काम करती हो Rowena कहती कि में तुम पर स्पाय नहीं कर रही थी Harrison को बिलीव नहीं हो रहा था तो Rowena ने कहा यह तुम्हारे लेक लिस्ट छोड़ने के लिए आई हुई थी तुमने कहा था कि वो ड्रिंग कही भी नहीं मिलता पर मैंने सर्च किया आस पास 17 रेस्टरांट है जहाँ पर वो ड्रिंग मिलता है उसी की लिस्ट में तुम्हें देने के लिए आई हुई थी इतनी सारे डिटेल्स देकर Harrison भी उस पर जादा शक नहीं करता वो फिर उसे कहता है चलो मेरे साथ ड्रिंग के लिए चलो यह दोनों एंज्टाइ कर रहे थे थोड़ी देर में रोविना वाश रूम गई तब ही उसका मोबाइल बचता है यह मैसेज माइल से आया हुआ था वो कहता है कि ठीक है मैं हरिसन की कॉम्पेटर में गुसने का कोई अनादर वे ढूंड लूँगा इस बात से हरिसन कंफर्म हो गया कि रोविना उस पर स्पाइक कर रही है वो जब उसे घर छोड़ने किल जा रहा था तो कहता है कि आप मुझे सब कुछ सच सच बताओ हरिसन को लग रहा था कि रोविना पुलिस के लिए काम करती है रोविना भी उसे सच नहीं बताती हरिसन को जो लग रहा था उसके हाँ में हाँ मिलाती है हरिसन उस पर बहुत गुसा था कहता है कि मुझे लग रहा है कि तुम्हें मार डालो पर मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा अब अगले दिन मायसी हरीसन के आफिस में पहुँच गया वो कहता है कि मैं आपके IT डिपार्मेंट से आया हुआ हूँ कल रात किसी ने आपके PC को अक्सेस करने का ट्राय किया तो इसकी सिक्यूरिटी बढ़ाने के लिए मैं आव हुआ हूँ हैरीसन भी उस पर बिलीव कर लेता मायस को जो भी चाहिए था यह सारी इंफोर्मेशन भासी मिल कई यहाँ की टूर लेते वक्त हैरीसन की वाइफ जो फोटोस निकालती है यह फोटोस मायल्स ने देखी उसे बता चला कि हैरीसन की वाइफ ने बहुत सारे लोगों को ड्रग करकर उनका फोटो शूट किया था सबकी आखों की फोटो ली थी यह सारी चीज़े बहुत ही लीगल ही हुई थी पर यह जीज डिरेक्ली हैरीसन हिल को ग्रेस के मर्डर से कनेक करती है अब इनके बास हैरीसन की खिलाव सारे सबूत थे रात में रोविना मायल्स से मिलने के लिए उसके घर पर आई मायल्स के क्लॉजेट से कुछ आवाज आ रही थी वो उसके PC के थी जो उसने क्लॉजेट के एक सिक्रेट रूम में रखा हुआ था रोविना अंदर जाकर देखती है तो उसके सारी तस्वीरे वहाँ लगी हुई थी मायल्स रोविना के प्यार में अपसे हिस्टो चुका है उसके PC पर उसने देखा तू अलग-अलग लटकियों की न्यूट फोटोस पड़े हुए थे इसमें Grace का भी फोटो है इस बात पर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होगी जब मायल्स घर पर पहुचा तो कहती है तुमने यह सब किया है मायल्स कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं सिर्फ Grace के साथ एक बार इंटिमेट हुआ था उसके इस सारे फोटोस है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मैंने कोई भी मर्डर नहीं किया हैरिसन के खिलाफ उसने जो भी सबुत लाए है इस सारे सबों तो रोविना को दिखाता है रोविना यहां से अपसेट होकर चली गी पर हैरिसन हिल को उन्होंने फ्रेम कर दिया था उसे पुलीस पकर थे कोट रूम में उस पर केश चलता है और उसे गिल्टी करार दिया गया इसके बाद हम देखते हैं कि रोविना की वाश्रूम में वही पॉईजन है जिस पॉईजन से ग्रेस की डेट हुई थी माईस ने रोविना की घर में इस सब देख लिया था वो उसे बुचता है कि तुमने ग्रेस को मारा क्यो रोविना का फिर हमें फ्लैश बैक पता चलता है वो जब छोटी थी तो उसके स्टेफ फादर उसे अब्यूस किया करते थे एक बार ये करते हुए रोविना की मदर ने उन्हें देख लिया गुसे में उसने स्टेफ फादर को मार दिया था फिर रोविना उसकी मदर ने इन सारी चीज़ों को कवर कर दिया अपने बैक आर्ट में फादर की बाड़ी को उनने बरी कर दिया था जैसे कि मैं पता है कि ग्रेस और रोविना ये बचपन से एक दुसरी की नेबर थी ग्रेस ने सारी चीज़े देख ली थी और बचपन से और रोविना को ब्लैक मेल करती आ रही थी उस राज जब वो स्टेशन पर रोविना से मिली और हैरिसन हिल की बारें बताया उस राज भी उसे ब्लैक मेली कर रही थी रोविना इस सबसे तंग आगी उसे कभी ना कभी तो end करना ही था तो उसने मोके का फायदा उठाया और Grace को मार डाला ये सब मायल्स ने फिगर आउट किया जब रोविना की PC पर उसने Harrison Hill को सर्च किया था तो वहाँ अल्डेडी रोविना ने Harrison को सर्च करकर रखा हुआ था Harrison की website से रोविना को painting में poison यूज किया गया था इसके बार में पता था इनी सारी चीजों का फायदा उठा कर उसने एक perfect murder किया ये सब चीजे रोविना जब मायल्स को बता रही थी तो मायल्स भी उसे सहारा देता है वो कहता है कि सब कुछ बहुत ही perfect था पर अब ये मुझे पता चल चुका है इस रास को राज रखने के लिए तुम किस हद तक जा सकती हो वो रोविना के साथ intimate होना चाहता था रोविना को मायल्स की घीन आई और उसे भी मार देती है उसने विरुस के पास जो poison था ये मायल्स के हाथ में रख दिया मायल्स के नाकोनों से अपने आप पर वार कर दिया और फिर वो पुलिस को call लगा दिया उसने सारी चीज़े इस तरीके से stage की थी ये मायल्स नहीं सब कुछ क्या हुआ है वो फिर उसे और एक मर्डर करकर बच गई थी पर इस बार भी रोविना को उसका neighbor देख लेता है इसी cliffhanger के साथ ये movie end हो जाती है ये movie हमें realize करवा दिये कि perfect murder जैसे कोई भी चीज़ नहीं होती हमने जो भी गलत किया इसे consequences हमें भूगत नहीं पड़ते है मायल्स लड़कियों को exploit करता था उसी दरीके से Harrison Hill ने भी अपनी वाइपर बहुत बार cheat किया था रेस का murder हुआ क्योंकि रोविना को blackmail कर रही थी और finally रोविना भी perfect murder कर नहीं पाए उसे फिर से अपने neighbor ने देख लिया है हर बुरी action के लिए हमें भूगतना पड़ता ही है इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा यह बहुत जारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज चानल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम वेसे मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया